आइए अब देखते हैं छह बजे से पहले छह बड़ी खबरें। अवैध धर्मांतरण के मामले में लखनऊ की NIA-ATS कोर्ट ने मौलाना उमर गौतम और मौलाना कलीम सिद्दीकी समेत 12 को उम्र कैद की सजा कोर्ट ने सुनाई है, जबकि चार दोषियों 10 को 10-10 साल की सजा होगी। इस गिरोह के लोग आर्थिक रूप से कमजोर, दिव्यांगजन, विशेषकर मूक बधिर लोगों को बहला फुसलाकर, डराकर, जबरदस्ती और नाजायज दबाव डालकर धर्मांतरण करवा रहे थे। इतना ही नहीं, धर्मांतरित व्यक्ति मूल धर्म में वापस ना आए और देश विरोधी गतिविधियों में शामिल हो, इसके लिए वर्कशॉप और ट्रेनिंग दी जाती थी। शिमला में संजौली मस्जिद के खिलाफ आज दिन भर प्रोटेस्ट के बाद अब शांति है। हिंदुवादी संगठनों ने आज शिमला बंद की कॉल दी थी और इनकी मांग है कि संजौली में बनी अवैध मस्जिद को गिराया जाए और घुसपैठियों को हिमाचल प्रदेश से बाहर किया जाए। आज सुबह से हजारों प्रदर्शनकारी सड़कों पर उतरे, इनमें बड़ी संख्या में महिलाएं भी थी। प्रदर्शनकारियों को हटाने के लिए पुलिस ने पहले वाटर कैनन का इस्तेमाल किया, फिर लाठीचार्ज भी करना पड़ा। हिमाचल सरकार में मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि उन्हें आंदोलनकारियों की मांग के साथ सहानुभूति है, लेकिन मस्जिद को लेकर फैसला कानून के मुताबिक ही होगा। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने आज पीएम मोदी पर बड़ा हमला किया। जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में प्रचार के लिए अनंतनाग आए खड़गे ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी 10 साल से झूठ बोल रहे हैं। मोदी सरकार ने देश में नफरत का माहौल बना दिया है। खड़गे ने यह भी कहा कि अगर लोकसभा चुनाव में इंडिया अलायंस की 20 सीटें और आ जाती तो बीजेपी के नेता जेल में होते, वो जेल में डालने लायक ही हैं।
सौ पार, इस बार चार सौ पार। कहां गए भाई तेरे चार सौ पार? दो सौ चालीस पे आया। अगर हम सिर्फ बीस सीट लेते तो ये सब लोग जेल में रहते थे, ये सब लोग जेल में रहते थे और रहने के काबिल है।
टेरर फंडिंग के मामले में गिरफ्तार बारामूला से सांसद इंजीनियर राशिद को आज तिहाड़ जेल से रिहा कर दिया गया। जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव में प्रचार के लिए इंजीनियर राशिद को कल ही अंतरिम जमानत मिली थी। जेल में रहकर ही बारामूला लोकसभा सीट का चुनाव जीतने वाले अवामी इत्तेहाद पार्टी के अध्यक्ष इंजीनियर राशिद ने जेल से निकलते ही मोदी सरकार पर अटैक किया। राशिद ने कहा कि पीएम मोदी ने नया कश्मीर का जो झूठा नैरेटिव गढ़ा है वो चुनाव में उसकी पोल खोलेंगे। सिखों को लेकर अमेरिका में दिए गए राहुल गांधी के बयान पर सियासी बवाल बढ़ता जा रहा है। बीजेपी से जुड़े सिख संगठनों ने आज दिल्ली में राहुल गांधी के घर के बाहर प्रोटेस्ट किया। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि राहुल गांधी अमेरिका में जाकर सिखों को लेकर झूठ बोल रहे हैं, जबकि हकीकत यह है कि सिखों के अंदर सबसे ज्यादा डर उन्नीस सौ चौरासी के दंगों के वक्त था और तब देश में कांग्रेस की सरकार थी। और इसी बीच राहुल गांधी की एक तस्वीर को लेकर भी विवाद पैदा हो गया। इस फोटो में राहुल गांधी भारत विरोधी इल्हान उमर के साथ दिख रहे हैं। अमेरिकी सांसद की पूर्व सेनेटर हर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत का विरोध करती हैं, पाकिस्तान का एजेंडा आगे बढ़ाती हैं। कर्नाटक के कलबुर्गी से हैरान करने वाली खबर सामने आई है। यहां एक शख्स ने बाइक शोरूम में आग लगा दी, जिससे वहां मौजूद सारी बाइक्स जलकर जल गई। दरअसल नदीम नाम का यह शख्स शोरूम की आफ्टर सेल सर्विस से परेशान था। नदीम के मुताबिक उसने शोरूम में इलेक्ट्रिक बाइक खरीदी, बाइक में गड़बड़ थी, वो रोज सर्विसिंग सेंटर में बाइक लाता, लेकिन शोरूम वाले उसका काम नहीं करते थे और इसी से नाराज होकर उसने पेट्रोल छिड़क कर शोरूम में आग लगा दी। पुलिस ने आरोपी नदीम को अरेस्ट कर लिया है।